नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है कृषि and nature में। आज मैं बात करने वाला हूँ आपसे top 5 वैरायटियों के बारे में, जो सोयाबीन की एकदम नई लेटेस्ट वैरायटी है और 2023 में किसानों को पसंद भी आ रही है। तो अभी 90 दिन की स्थिति बन रही है और मैं जो वैरायटी आपको बताने वाला हूँ उसमें से चार वैरायटियाँ नब्बे दिन और एक वैरायटी सौ दिन की है। तो देखिए आप क्या स्थिति बन रही है, इसमें ये सभी नहीं है। और अंत की जो दो वैरायटियाँ बताने वाला हूँ मैं, वो आप उसे देखकर कहें कि हाँ हमें यही वैरायटी लगानी है भाई साहब। तो देखते हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो देखिए top 5 में से फर्स्ट वैरायटी ये है एन आर सी एक सौ इक्कीस, जो कि नब्बे दिन की स्थिति में है और पककर तैयार है। बिल्कुल तीन दाने की फलियाँ जो है अधिक है, फलियाँ जो है झुमकों में लगी हुई है, साइज जो है क्रम बस झुमके लगे हुए हैं नीचे तक देखिए आप। तो ये है एन आर सी एक सौ इक्कीस और हमने इसमें बीस दर रखी थी, बीस किलो प्रति बीघा। और ये है इंदौर संस्थान द्वारा जारी की गई वैरायटी। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं अगली वैरायटी की ओर, जो कि आर वी एस एम की है। तो देखिए क्या स्थिति बन रही है उसमें नब्बे दिन में। ये है आर वी एस एम की बारह जीरो चार, जो कि नब्बे दिन में पक्कर बिल्कुल तैयार है। आप अपने स्क्रीन पर देखिए, अवलोकन कीजिए। और इसमें जो है फलियाँ इसमें भी झुमकों में लगी हुई है, क्रम वाइज झुमके लगे हुए हैं। ये ऊपर तीन दाने की फली लगी हुई है और जो है इसमें ब्रांचेस भी अधिक आई है और रोगों के प्रति रेजिस्टेंस है। अच्छी बात यह है कि नब्बे दिन में पककर तैयार हो गई है। तो ये वैरायटी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बढ़ते हैं अगली वैरायटी की ओर और वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और जो ये सारी वैरायटियाँ हैं, तीसरे नंबर की वैरायटी की हम बात कर रहे हैं, ये है टी एस दो सौ चौदह, जो कि इसकी अंकुरण क्षमता बहुत अच्छी कर दी है, जो कि दो सौ दो टी एस दो सौ तेरह की जो कमज़ोर थी, जिससे किसानों को बहुत नुकसान हुआ, लेकिन ये टी एस दो सौ चौदह है और ये भी पिचासी नब्बे दिन की वैरायटी है और अभी सूख गई है, बिल्कुल कटने को तैयार है। आप देखिए इसका जो दाना है वो आप जो पंचानवे साठ है उस दाने से लगभग डबल दाना है। और हाइट की बात की जाए तो हाइट कम ही रहती है, जिससे फलियाँ जो है इसमें अधिक लगी हुई है, ब्रांचेस निकली हुई है। किसी प्रकार कोई रोग, विशेष रोग नहीं लगता है। अधिकतर रोगों के प्रति रेजिस्टेंस है।
दाना जो है बड़े साइज़ में आता है, जो कि दूसरी सोयाबीन से डबल हो जाता है। तीन वेराइटियाँ मैं आपको बता चुका हूँ। अगली दो वैरायटियों की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप इनका बीज चाहते हैं तो मैं अभी स्क्रीन पर जो है व्हाट्सअप नंबर चलाऊँगा, आप उस पर कॉल कर सकते हैं और सारी वैरायटियों की जानकारी ले सकते हैं। लगभग बीस वैरायटियों की जानकारी आपको उपलब्ध हो सकेगी। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उन सभी वैरायटियों की जानकारी दे दूँगा जो हमारे पास अवेलेबल है और जिनकी जानकारी आपको मिल सकती है। तो बढ़ते हैं अगली वैरायटी की ओर, जिसे मैंने स्टार्टिंग वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था आपसे कि हाँ यही वैरायटी जो आपको पसंद आएगी और इन्हें लगाना चाहेंगे आप। तो बढ़ते हैं, देखिए कौन सी वैरायटी है। तो यह वह वैरायटी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ और मैंने पहले भी इस पर वीडियो बनाए हैं। मैं इसकी लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं जब ये हरी थी। तो यह है जेएस की बाईस अट्ठारह, जो कि 2023 की लेटेस्ट वैरायटी है और अभी ट्रायल बेस पे चल रही है। आपको कुछ किसानों के पास ही ये देखने को मिलेगी और जो है यह सूख गई है, नब्बे दिन की वैरायटी है। तो भूरा कलर इसने लिया है जब ये सूखी है। तीन दाने की फलियाँ अधिकतर है। ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये जेएस बाईस अट्ठारह। और भी आपको पौधे बताता हूँ मैं सारे। ये देखिए, ये प्लॉट है, दो एकड़ में लगी हुई है और जितनी भी वैरायटियाँ मैंने पहले भी आपको बताई है वो सभी दो एकड़ में ही लगी हुई थी। तो चार वैरायटियाँ मैं आपको बता चुका हूँ। बढ़ते हैं अगली और अंतिम और पांचवी वैरायटी की ओर, जो कि बहुत शानदार अवस्था में खड़ी है अभी। साथियों, यह है वो पांचवी और आखिरी वैरायटी। इस वैरायटी का नाम किसानों की ज़ुबान पर रहता है, उसकी तारीफ़ करते थकते नहीं है। यह है आर वी एस की ग्यारह पैंतीस और सौ दिन की यह वैरायटी है, इसकी परिपक्वता है। नब्बे दिन की स्थिति अभी बन रही है। तो देखिए कि क्या स्थिति है इसका फलियों का। तो देखिए आप, ये पौधे खड़े हैं। इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि ये top 5 variety में है और किसानों की जुबान पर इसका नाम है। यह है आर वी एस की ग्यारह पैंतीस, तीन दाने चार दाने की फलियाँ, चौदह किलो प्रति बीघा के हिसाब से हमने इसमें बीज दर डाला है। आप चौदह से पंद्रह किलो आखिरी इसका बीज दर डालने का, अगर इससे अधिक आपने अगर डाला तो ये सघन हो जाएगी और हो सकता है इतना उत्पादन नहीं दे सके आपको जितना इसका होता है। और सूखे की स्थिति, अधिक बारिश की स्थिति अगर बनती है तो इस पर कोई उसका प्रभाव नहीं है बिल्कुल भी। और शानदार स्थिति में खड़ी है अभी और ये सौ दिन की में बिल्कुल कटकर तैयार हो जाएगी। तो वैरायटी आपको पांचों कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को देखने के लिए आपका आभार। जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।